एक वीवर का question है कि siege to क्या है तो आये friends उनकी confusion को हत्म करते हैं siege to का इस्तिमाल हम come to and in के जगा पे करते हैं यानि जब हमें कहना हो किसी काम को बंद कर देना या किसी काम को रोक देना जैसे मान लिजे अगर आपको कहना हो बच्चा रोना बंद कर दिया तो इस sentence के लिए आप कहेंगे the baby seized to weep यानि बच्चे ने रोना बंद कर दिया अगर आपको कहना हो कि लिखना बंद करो तो इस sentence के लिए आप कहेंगे Siege to write अगर आप चाहें तो sentence के लिए ये भी बोल सकते हैं Siege writing यानि siege के बाद आप एक infinitu या zeron का इस्तिमाल कर सकते हैं यानि इस word के साथ zeron और infinitu दोनों का इस्तिमाल किया जाता है जूट बोलना बंद करो Siege telling a lie अगर आपको कहना हो कि आखिरकार विकाम करना बंद कर दिये तो sentence के लिए आप कहेंगे Finally they siege to work यानि आखिरकार विकाम करना बंद कर दिये मैं वहाँ जाना बंद कर दिया तो sentence के लिए आप कहेंगे I siege to go there यानि मैं वहाँ जाना बंद कर दिया अगर आपको कहना हो उसे मदद करना बंद मत करना तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे don't siege to help him यानि उसकी मदद करना बंद मत करना तो friends उम्मीद करता हूं कि आपने बाद समझा कि siege का मतलब होता है बंद कर देना